आज ही से जीवन के हर पल का आनंद उठा लो। आज ही से मन की एक नई शांति पा लो। समय आ गया बदलने का, समय आ गया कुछ करने का। अब उठा लो आनंद प्रतिदिन के जीवन का।
प्रतिदिन जीवन का आनंद लेना में स्वागत है। प्रतिदिन मैं इस कार्यक्रम में आपको ऐसी बातें सिखाने का प्रयास करती हूँ जो मेरे विचार से आपके जीवन को बेहतर बना देगी। मैं आपको ऐसी बातें बताना चाहती हूँ जो प्रतिदिन आपको अपने जीवन का आनंद लेने में सहायक होगा, क्योंकि Yesu मरा कि आप जीवन का आनंद ले सकें। सबसे प्रमुख बात जिसका हमें सदा ध्यान रखना चाहिए वो ये है कि हमें अपनी प्राथमिकताओं को क्रम में रखना है। यदि हम उन चीज़ों को प्रथम स्थान दें जो वास्तव में अधिक महत्वपूर्ण न हो और उन चीज़ों को दूसरा, तीसरा या चौथा दर्जा दे जो वाकई अधिक महत्वपूर्ण हो, तो आपका जीवन जटिल हो जाएगा। इसलिए आज मैं आपको प्रोत्साहित करती हूँ कि प्रथम को प्रथम और प्रमुख को प्रमुख स्थान दें। आज के प्रवचन का आनंद उठाएँ। रुत का पहला अध्याय हमें बताता है कि रुत ने अपने पति और पति के भाई को खो दिया, उसके ससुर की हत्या की गई, उसकी सास ने उसे अपने स्वदेश लौट जाने को कहा जहाँ वो अपने भविष्य की कोई आशा रख सकती थी, परंतु रुत ने जाने से इनकार कर दिया। कठिन परिस्थितियों में बेघर और भूखा रहने पर भी उसने अपनी सास के साथ रहने का निश्चय किया। उसकी जीजी ओरबा अपने घर लौट चली, जिसके बारे में आगे कुछ भी नहीं कहा गया है। आश्चर्य होता है कि किस तरह से दो लोग जीवन में साथ-साथ चलने पर भी निर्णय लेने का समय आने पर एक ये निर्णय करता है और दूसरा वो निर्णय करता है, और उसमें एक के बारे में आगे कुछ भी नहीं कहा जाता है और दूसरे की दिन पर दिन प्रगति, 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 प्रगति होती जाती है। वास्तव में ये सब हमारे फैसले पर निर्भर करता है। कभी-कभी हमें फैसला करना पड़ता है कि अतीत में हमारे जीवन में जो अप्रिय बातें हुई हैं उसके प्रति अच्छा विचार रखें। ओ ओ, आज मैं किसी से बात कर रही हूँ। समय-समय पर हमें निश्चय करना पड़ता है कि हमें परेशान करने वाले को हम क्षमा करेंगे, या हम जिससे नाराज हैं और जिससे बातें करना नहीं चाहते हैं उससे बातें करेंगे। <laughs> आमीन। अभी मैं बहुत खुश हूं। कठिन समय में रूत स्थिर रही, लेकिन साथ ही साथ उस प्रक्रिया में उसे बोअज की नजरों में दया मिली जो उस देश का सबसे धनी व्यक्ति था। उसने उससे शादी की और Yesumasi के पूर्वजों की सूची में गिना गया। एक परमेश्वर का मनुष्य था जिसने एक राजा की मदद की और उसके उपहार को स्वीकार करने से मना कर दिया, क्योंकि प्रभु की वही आज्ञा थी। मुसीबतों से गुजरते हुए भी अय्यूब ने अपनी प्रतिज्ञाओं को निभाया और अंत में उसने दुगना आशीर्वाद पाया। क्रूस पर लटकते हुए भी Yesu को अपना वचन निभाना पड़ा। कितने लोग खुश है कि उसने निभाया।
शुक्रवार के दिन उसने बहुत कुछ सहा, पर रविवार के लिए परमेश्वर को धन्यवाद। क्या आप कल्पना कर सकते हैं कि जब परमेश्वर के सामर्थ्य ने कब्र में जाकर मरे हुए में से उसे जिलाया, तब कैसा रहा होगा? पतरस और यूहन्ना से कहा गया कि वे उस नाम का आगे से प्रचार ना करें, और उन्होंने कहा आपको जो करना है कर लीजिए, हम तो प्रचार करते ही रहेंगे। पवित्र आत्मा का अभिषेक पाने कर मेरी कलीसिया ने कहा कि तुम्हें यहां से जाना होगा। मुझे एक फैसला करना था, वो मेरे जीवन की बहुत प्रमुख मोड़ थी। इस कारण मैंने अपने मित्रों को खो दिया। आज मैं खुश हूं कि उन्होंने मुझे धक्के मार दिए। आमीन। पौलुस ने कहा इनमें से कोई भी चीज मुझे हिला नहीं सकती, नहीं मुझे मेरा प्राण प्रिय है। खैर आपको क्या हिलाता है? क्या आपने अपनी दौड़ पूरी करने का फैसला किया है? दृढ़ और अडिग रहकर प्रभु के कार्य में सदा बढ़ते रहो। अब मैं आपको उस विषय के बारे में बताऊंगी जो कि प्रभु के वचनों में छिपा हुआ एक प्रभावशाली रहस्य है, जिसे अनेक लोग समझते नहीं हैं और शायद उसके बारे में थोड़ा बहुत प्रकाशन पा लेते हैं, परंतु मैं नहीं जानती कि सचमुच कितने लोग इसको अपनाते हैं। रोमियो बारह इक्कीस कहता है, बुराई को भलाई से जीतो। ये एक अनोखा रहस्य है। <laughs> जब आपके जीवन में ऐसा कुछ होता रहे जो आपको लगता है कि दुष्ट, बुरा, अन्याय और अनुचित है, तब शैतान को जीतने का एकमात्र रास्ता है किसी की भलाई करना। प्रभु के कार्यों में बढ़ते रहने की बात हम पढ़ते हैं और जो पौलुस कहने की कोशिश कर रहा है उसे बिल्कुल भूल जाते हैं। वो कह रहा है कठिन परिस्थितियों में आपको तीन बातों का ध्यान रखना चाहिए: दृढ़ और अडिग रहो और दूसरों की आशीष का कारण बनो। दुखी रहते हुए कौन दूसरों की भलाई करना चाहता है? कोई नहीं। कौन अपने शत्रु से बातें करना चाहता है? कोई नहीं। जानते आपको कैसा लगता है नाराज होना, निराश होना और नकारात्मक बातें करना? खुद दुखी रहकर भी दूसरों के पास जाकर उनकी सहायता करने में विशेष प्रभाव है। प्रेम मार्ग पर चले बिना हम संसार को ये नहीं समझा सकते कि हमारा विश्वास बहुमूल्य है और नहीं हम संसार को प्रभावित कर सकेंगे। प्रेम एक उपदेश नहीं है, वो एक सिद्धांत नहीं है, वो एक क्रिया है। हमें क्रिया करनी चाहिए, हमें एक दूसरों के लिए काम करना चाहिए, हमें एक दूसरे को प्रोत्साहित करना चाहिए, दूसरों को सुधारना चाहिए, दूसरों का निर्माण करना चाहिए, दूसरों की गलतियां नहीं देखना चाहिए।
अभी इसी वक्त मैं यहाँ पर कई लोगों का दाम्पत्य जीवन टूटने से बचा सकती हूँ जो अभी बिगड़ी हुई स्थिति में है। यदि आप घर जाकर दूसरों की आलोचना करना पूरी तरह से छोड़ दें और हर छोटी-छोटी गलतियों को बड़ा और गंभीर बनाना छोड़ दें, यद्यपि किसी में केवल एक ही भलाई हो, उस अच्छे गुण की प्रशंसा करने लगेंगे तो वो व्यक्ति और भी अपने जीवन में भला बन जाएगा। मेरा मतलब Yesu ने कहा यूहन्ना तेरह चौंतीस पैंतीस में, मैं तुम्हें एक नई आज्ञा देता हूं कि एक दूसरे से प्रेम रखो जैसा मैंने तुमसे प्रेम रखा है, इससे सब जानेंगे कि तुम मेरे चेले हो। हम अपने बाहरी रूप रंग, अपने टेप रिकॉर्डर्स और अलमारी भर मसीह पुस्तकों को रखकर शायद ही उनको पढ़ने के द्वारा संसार को प्रभावित नहीं कर सकते हैं। आज सुबह मैंने प्रार्थना की कि जो टेप्स आप घर ले जाते हैं और जो पुस्तकें आप खरीद कर जाते हैं वे आपके घर की अलमारी को सजाने और आपको आध्यात्मिक दिखाने के लिए ना रहें, वरन मेरी प्रार्थना है कि आप उन्हें सुने और पढ़ें, उन्हें सुने और पढ़ें, अन्यथा वे आपके लिए लाभप्रद नहीं होंगे। <laughs> आमीन। क्या आप जानते हैं कि ये एक घटना है? ये एक घटना है कि आप Joyce Meyer के सम्मेलन में भाग ले रहे हैं और ये एक अच्छी घटना है क्योंकि यहाँ पर फैसले किए जाते हैं, लेकिन यदि आप घर जाकर इनका पालन ना करें तो सब कुछ खो देंगे। हम घटना केंद्रित हैं। हम सदा प्रेयर लाइन की प्रतीक्षा करते हैं कि कोई हमारे सिर पर हाथ रखे और हम चमत्कार पाएं और हमें प्रक्रिया से होकर ना जाना पड़े। हम इसी ताक में रहते हैं कि प्रचारक हमारे शहर में आए और हमें भीड़ पर से बुलाकर हमारी भविष्यवाणी करके हमारे भविष्य को बताए, परंतु हम किसी प्रक्रिया से गुजरना नहीं चाहते। हम बहुत अधिक घटना केंद्रित हैं और इस घटना को बड़ा चढ़ाकर स्वीकारते हैं। कलीसिया में जरूरी नहीं कि हर हफ्ते कोई घटना घटे। जरूरी नहीं कि आप हर समय उत्तेजित होते रहें और पुलकित होते रहें। सच बात है कि आप हर हफ्ते जाकर भी कुछ महसूस नहीं करेंगे और ये बिल्कुल ठीक है। जरूरी नहीं कि आप हर बार बदलाव महसूस करें क्योंकि आप एक प्रक्रिया में से गुजर रहे हैं और उसमें समय लगता है और कभी-कभी आप ऐसे काम में लग जाते हैं जिसमें कि अधिक समय लग जाता है। प्रभु चाहते कि हम अपनी भावनाओं के आधार पर नहीं जिए, इसीलिए कई बार प्रभु हमसे उन भावनाओं को दूर कर देता है जो हमें प्रिय हों।
हमें प्रक्रिया से होकर गुजरना है और कई लोगों को ये पसंद नहीं है। उन्हें केवल बम्पर स्टिकर और Jesus पिन और टेप रिकॉर्डर और किताबें और बहुत से टेप अपने घर में रखने का शौक रहता है और वे रविवार सुबह चर्च जाना नहीं भूलते। लेकिन यही काफी नहीं है, हमारे जीवन में फलों की जरूरत है। तुम उनके फल से उन्हें जानोगे। यदि मैं केवल दो प्रवचन ही सुना सकूं या केवल तीन, मान लेते हैं कि प्रभु कहता है तुम अपने जीवन में केवल तीन ही प्रवचन सुना सकती हो, केवल तीन ही, तो वे क्या-क्या होंगे? जानते वे क्या होंगे? मैं लोगों को प्रेम चलन के बारे में सिखाऊंगी। उन्हें कहूंगी कि उनके जीवन में प्रभु की उपस्थिति कितनी महत्व रखती है और प्रभु को खोजना कितना जरूरी है, जान करके कि वो कौन है, ना कि वो आपके लिए क्या कर सकता है। और फिर मैं लोगों को मांस को सूली पर चढ़ाने तथा स्वार्थ को दूर करने के बारे में सिखाऊंगी ताकि वे सचमुच आत्मिक जीवन जी सकें। मेरे विचार से ये तीन महत्वपूर्ण विषय हैं जिनके बारे में हमें सुनना और सीखना जरूरी है। आप कहेंगे तो क्या आप हमें चंगाई, समृद्धि, विजय, सफलता और प्रगति के बारे में बिल्कुल भी नहीं बताएंगी? नहीं, यदि मुझे तीन विषय चुनना पड़े तो मैं इनको नहीं चुनूंगी, क्योंकि यदि आप पहले कहे गए तीन विषयों को जान लेंगे तो सब कुछ पा लेंगे। मैं बाकी विषयों को भी सिखाती हूँ क्योंकि उन परिणामों की ओर ध्यान रखने पर ही हम कठिन विषयों से होकर गुजर सकेंगे। इसीलिए हमें ये जान लेने की आवश्यकता है कि दृढ़ता के उस ओर एक प्रतिफल होता है। मैं नहीं डिगूंगा कहने की उस ओर एक प्रतिफल होता है। प्रभु के कार्य में बढ़ते रहने की उस ओर एक प्रतिफल अवश्य होता है। हर बात के साथ प्रतिफल रहता है, लेकिन वो तभी प्राप्त होगा जब आप सही कार्य करेंगे। इसलिए यदि मुझे केवल तीन विषय पर प्रचार करने को कहा जाए तो मैं वह रूखे सूखे विषय ही सिखाऊंगी। आ, आ, यही नहीं, मैं आपको मांस और बड़ी हड्डियां भी खिलाऊंगी। मैं आपको वे सारी सब्जियां खिलाऊंगी जो आपको पसंद नहीं और जिससे आप थूकेंगे। मैं अपने बच्चों को पिसे हुए केले और फल खिलाया करती थी और वे बस आ। उसके बाद चम्मच से उन्हें साग और उबाले हुए कैरेट खिलाती तो वे उसे थूक देते थे। सब उनके मुंह से बाहर निकल जाता था। शायद आप लोग भी ऐसे ही हैं। ना केवल आप ही बल्कि हर कोई ऐसा है कि हाँ ओ चमत्कार, आशीष, सफलता, चंगाई, समृद्धि, यम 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 वाह। फिर मैं कहती है हम छोड़ दो, शत्रु से प्रेम करो।
अपने सताने वालों को धन्य कहो। पर जानते हैं मैं एक अच्छी माँ हूँ। मैं अपने बच्चों को क्या करती थी जानते हैं? खिलाते समय जो कुछ उनके मुँह से बाहर बहता है मैं उसे दोबारा उनके मुँह में चम्मच से ठूस देती थी। किसी न किसी तरह से उसे निगलवा देती थी। चाहे आप इस वर्ष या अगले वर्ष इसको अपनाएँ, पर आपको अपनाना ही है। जानते क्यों? क्योंकि नीरस प्रवचनों को सुने बिना हम तंदुरुस्त और परिपक्व मसीही नहीं बन सकते हैं। देखिए, ऐसी बातें मुझे पसंद हैं क्योंकि मैं जानती हूँ कि मैं कितनी बिगड़ी हुई थी और मुझ पर क्या बीती थी। मैं कोई अ, पुस्तक पढ़कर भाषण तैयार नहीं करती हूँ, ये मेरा अनुभव है। आपको प्रेम में चलना सीखना चाहिए। आपको खुद की चिंता करना छोड़ देना चाहिए, खासकर जब आप दुखी हो। सबसे प्रभावशाली काम जो आप कर सकते हैं वो है अतीत के दुख दर्द भूलकर किसी दूसरे के लिए कुछ करें। सुबह अपने बिस्तर पर पड़े हुए ना सोचे मेरा क्या होगा, मेरा क्या होगा, मेरा क्या होगा, मेरा क्या होगा, मेरा क्या होगा। एक काम करें, सुबह नींद खुलते ही उठकर शैतान को दबा डालिए। सबसे पहले कहिए, अच्छा प्रभु बता आज मैं दूसरे के लिए क्या भला कर सकती हूँ। किसी एक को चुन लीजिए, परिवार के एक सदस्य या एक मित्र को चुनकर कहिए, अच्छा प्रभु आज मैं अपने पति के लिए आशीष बनना चाहती हूँ या अपनी पत्नी के लिए, मैं इस मित्र के लिए आशीष बनना चाहती हूँ। बता प्रभु मैं किसकी भलाई करूँ। प्रभु आपको बताएगा, वो आपको बताएगा कि क्या कहना है, कि आपको क्या करना है, कि आप क्या दे सकते हैं। लोग अपनी ज़रूरत और चाहतों के बारे में जो कुछ कहते हैं उसे सुनने के लिए अपने कानों को तैयार कीजिए। अपने कानों को दूसरों की बातें सुनने का प्रशिक्षण दीजिए। कई चीजें जो दूसरे लोगों के पास नहीं होती आपके ड्रॉर में बहुत है। क्या मैं इसे नहीं दे सकती? शायद फिर कभी मुझे इसकी जरूरत पड़ी। जब आपको जरूरत पड़ती है तब आप नहीं जानते कि वो कहाँ है। जिस दिन जरूरत पड़े आप उसे ढूंढ नहीं पाते, तब आपको जाकर एक और खरीदना पड़ता है। तो बेहतर है कि आप अभी उसे दे दें और बीज बोए ताकि बाद में आप उसे ढूंढते ना रह जाएँ। आपको अच्छा लगे या ना लगे, मैं अच्छा प्रचार करूँगा। रोमियो बारह सत्रह, बुराई के बदले किसी से बुराई ना करो। जो बातें सब लोगों के निकट भली हैं उनकी चिंता किया करो। जहाँ तक हो सके तुम अपने भरसक सब मनुष्यों के साथ मेल मिलाप रखो। हे प्रियो, अपना पलटा न लेना, परंतु क्रोध को अवसर दो, क्योंकि लिखा है पलटा लेना मेरा काम है। प्रभु कहता है मैं ही बदला लूँगा, परंतु यदि तेरा बैरी भूखा हो तो उसे खाना खिला, यदि प्यासा हो तो उसे पानी पिला, क्योंकि ऐसा करने से तो उसके सिर पर आग के अंगारों का ढेर लगाएगा। ये ऐसा नहीं कि हाँ अच्छा है तुम्हें देख लूँगा।
यहाँ प्रेम के बारे में कहा गया, यदि आप नीति वचन को पढ़कर समझने की कोशिश करेंगे तो जानेंगे कि बुनियादी तौर पर कहा गया है कि प्रेम कठोर दिलों को भी पिघला देता है। <laughs> बुराई से ना हारो, परंतु भलाई से बुराई को जीत लो। यह अच्छी बात है कि आप समझ रहे हैं, मुसीबत आने पर आप दृढ़ रहेंगे, आप बिल्कुल डिगेंगे नहीं और आप प्रभु के कार्य में सदा बढ़ते रहेंगे। ये समझ लेना बहुत जरूरी है कि मैं दृढ़ और अडिग रहूंगी, मैं दूसरों के लिए सदा आशीष बनी रहूंगी, चाहे व्यक्तिगत रूप से मुझे जितनी भी ठेस लगी, मैं दूसरों के लिए आशीष बनी रहूंगी। चाहे मैं खुद जितनी भी दुखी रहूं, चाहे मेरे जीवन में जो कुछ भी होता रहे, मैं दूसरों के लिए आशीष बनी रहूंगी। मैं मानती हूं कि ये आत्मिक युद्ध है। मैं मानती हूं कि शैतान को हराने का यही एक रास्ता है। मेरे जीवन के हर दिन मैं शैतान को अपने जीवन में हराते रहने के लिए संसार भर के लोगों की भलाई करती रहूंगी और आशीष बनी रहूंगी। दूसरों की भलाई करके ही आप शैतान को हरा सकेंगे। इतना ही नहीं, जानते जब आप दूसरों को आशीष देने लगते हैं तो क्या होता है? आनंद। मेरा मतलब है, मैं किसी के लिए कुछ कर रही हूं। मैं ये नहीं कहती कि वाह मैं कितनी अच्छी हूं, मुझमें जो शारीरिक गुण थे उससे छुटकारा पाने में लंबा समय लग गया। लंबा समय, जानते हैं, लंबे समय तक मैं सबसे मतलबी व्यक्ति थी और आज यदि मैं किसी को कुछ ना दूं तो मैं नहीं रह सकती, क्योंकि मैं मानती हूं कि देने में ही हमारी खुशी है। खुद को देना, अपना समय देना, अपना धन, अपनी सामग्री, प्रशंसा, उत्साह, लोगों के लिए चीजें खरीद कर देना और आशीष बने रहना। प्रभु ने हमें इसलिए नहीं बुलाया कि हम अपने लिए सब कुछ बचाए रखें, मेरा क्या, मेरा क्या, मेरा क्या, मेरा क्या। वो कहता है अपने बारे में सोचे बिना, स्वयं पर से ध्यान हटाकर अपनी इच्छाओं को प्रधान न समझना। जब आप खुद किसी मुसीबत में हो, आप अपनी चिंता किए बिना किसी और की सहायता करें। आप जिस फल की आशा रखते हैं उसका यही उत्तम बीज है। एक बात पर ध्यान दीजिए, क्या आपने कभी सोचा है कि संकट और परीक्षाओं के समय जब आप खुद की रक्षा या मदद करना तक नहीं जानते, उस समय प्रभु आपको किसी दूसरे की मदद करने का अभिषेक देता है जो आपसे भी अधिक परेशानी में हो। मैं सोचा करती थी, हाँ मैं अपनी समस्या को दूर नहीं कर पा रही हूं, परंतु यहां मैं आसानी से दूसरों की समस्या को दूर कर देती हूं। फिर मैंने जाना कि प्रभु ने हमें अपनी सेवा करने को नहीं वरन दूसरों की सेवा करने के लिए बुलाया है, और जैसे जैसे हम दूसरों की सेवा करते हैं प्रभु हमारे जीवन में उसका प्रतिफल देता है। और फिर क्या आप जानते हैं, प्रभु को महिमा मिलती है।
कई लोग चमत्कार के लिए प्रार्थना कर रहे हैं और आप किसी के लिए चमत्कार बन सकेंगे यदि आप प्रभु को आपके द्वारा कार्य करने दें। ये सारी बातें इतनी अलौकिक, आध्यात्मिक या स्वर्ग के आसपास मंडराती हुई नहीं है जैसा कि हम सोचते हैं। प्रभु एक को आशीष देने के लिए दूसरे का प्रयोग करता है। बहुत सारा धन यूँ ही आसमान से नहीं टपक जाता। हम्म। सुनिए कि लोग क्या कहते हैं, जानिए कि वे क्या चाहते हैं और उन्हें किस चीज की आवश्यकता है। मेरे मित्रों के पास मुझसे अधिक है, मैं उनके लिए कुछ नहीं खरीदूँगी। ये तो बड़ी मूर्खता है, जानते हैं क्यों? मैं आपको बताती हूँ कि हमें और क्या जानने की जरूरत है। हमें सीखना है कि गरीबियों के जीवन में बीज बोकर उन्हें किस तरह से ऊँचा उठाए। साथ ही ये भी जरूरी है कि हम लोगों को वो दे जो हम अपने पास रखना चाहते हैं, ताकि वे हमें ऊँचा उठा सकें। कभी ये ना सोचिए कि आप उन लोगों को नहीं देंगे जो आपसे अधिक धनवान है। शायद उन लोगों को देना ही सबसे श्रेष्ठ होगा, क्योंकि आप बीज बो रहे। खैर, धन्य प्रभु, नहीं, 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 नहीं। उनके पास बहुत है, उन्हें इसकी जरूरत भी नहीं। बात जरूरत की नहीं है, बात है आशीष पाने की। कुछ लोग जिनके पास सुख सुविधाएँ होती हैं, कोई उन्हें कुछ भी देने की नहीं सोचता। ऐसे लोगों को भी आशीषों की जरूरत है जैसे कि आपको है। अपने मन में ये मत ठान कर रखिए कि आप किसे देंगे और किसे नहीं, और केवल उन्हें ही मत दीजिए जो गरीब हैं, ये सोचकर कि यदि 24 घंटे के अंदर अंदर आप उनकी मदद ना करें तो वे मर जाएँगे। हर दिन उठकर किसी न किसी को आशीषित कीजिए। लंच का बिल भरिए, डिनर का बिल भरिए, जाकर किसी दूसरे को वे उपदेशात्मक टेप खरीद कर दीजिए। खरीदारी के समय यदि आप पसंद की कोई चीज देखते हैं तो उसमें से दो खरीद कर एक किसी और को दीजिए। आप कहेंगे कि धन्य प्रभु, अच्छा हो गया यदि मेरे पास उतना धन होता, काश मैं किसी को दे पाती। जब तक आपके पास जितना है उससे आप आरंभ ना करें, आपको कुछ नहीं मिलेगा। मुझे याद है कि मैंने अपनी दीवार से एक तस्वीर और अपने बेड से एक बेड स्प्रेड लेकर किसी को दिया था, क्योंकि मेरे पास देने के लिए और कुछ नहीं था। आप जहाँ भी हो वहीं से आरंभ करें। हर कोई किसी के लिए कुछ न कुछ कर सकता है। हमें कलीसिया में प्रवाहित प्रेम को पाना चाहिए। हमें मसीह के देह में बहते प्रेम को पाना चाहिए। हमें शैतान को नाराज करना है। प्रेम एक आत्मिक युद्ध है। इसीलिए पौलुस ने कहा, सबसे बढ़कर एक दूसरे के प्रति गहरा प्रेम रखो। और जानते इसी अध्याय में पौलुस ने मुसीबत और परीक्षाओं के बारे में कहा है, पहला पतरस 4 में, और उसने कहा सबसे बढ़कर बहुत ही गहरा, सच्चा और अग्निमय प्रेम रखो।
मेरे अनुसार मुझे अपने जीवन में अपनी प्राथमिकताओं की पुनः जांच करने व कुछ बराबरी करने पड़ते हैं, क्योंकि ज़रूरत से ज़्यादा व्यस्त रहना बहुत ही आसान होता है, इससे हमारी प्राथमिकताएं उलट पुलट जाती हैं। तो जैसा कि आज आपने मेरा कार्यक्रम देखा, यदि फ़िलहाल आप सोच रहे हैं सचमुच मेरे जीवन में कुछ बातें अव्यवस्थित हैं, तो उससे निराश मत होइए, वरन खुश होइए कि कम से कम अभी आप उसे जानकर उसे सुधार सकते हैं। यद्यपि हम सबकी प्राथमिकताएं अलग-अलग होती हैं, कुछ प्राथमिकताएं होती हैं जो सबके लिए समान होनी चाहिए और उनमें से एक इस बात का ध्यान रखें कि जीवन में समझौता ना करें। हमें सच्चे, ईमानदार और उत्कृष्ट व्यक्ति रहना चाहिए, क्योंकि हम उत्तम परमेश्वर की सेवा करते हैं। मैं आपको प्रेम में चलने का स्मरण दिलाना चाहती हूँ। अपने दैनिक जीवन में प्रेम में चलने को प्राथमिकता दीजिए, क्योंकि Yesu ने कहा कि वो सबसे अधिक महत्वपूर्ण विषय है। यद्यपि आपको लगे कि वो निष्क्रिय है, वास्तव में वो सक्रिय है, और यदि हार ना मानेंगे तो आप उसका परिणाम अवश्य देखेंगे।